पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
त्योहारों और छुट्टियों के मौसम में बड़ी संख्या में यात्री दिल्ली एयरपोर्ट पहुँच रहे हैं। दो साल बाद पहली बार इस समय कोरोना के इतने कम मामले हैं और यही वजह है कि ट्रैवल इंडस्ट्री में जबरदस्त उत्साह है। लेकिन विमानों के किराए इतने बढ़ गए हैं कि लोगों की पॉकेट को चुभने लगे हैं।
I have been to Delhi.
हम पहले भी दिल्ली आए थे अगस्त में। उस वक्त फ्लाइट का किराया कम था। पहले विजयवाड़ा तक का किराया छह सात हज़ार रुपये था, लेकिन अब तीन दिन पहले चौबीस हज़ार के करीब है। पहले दस ग्यारह हज़ार में आना जाना हो जाता था। काफ़ी फ़र्क आ गया है।
Previous to COVID, it was
Covid के पहले तीन हजार रुपये का टिकट था, लेकिन अब पाँच हजार हो गया है। सरकार कह रही है कि वो सबके लिए फ्लाइट में यात्रा अफोर्डेबल बनाएगी, लेकिन दाम दोगुना बढ़ गए हैं। सरकार को कुछ करना होगा।
flights to everyone.
विमान के किराए बढ़ने का फायदा रेलवे को मिलता दिख रहा है।
टिकटों के दाम काफ़ी बढ़ गए हैं। पहले रांची से दिल्ली तक का किराया चार से पाँच हज़ार था, अब शुरुआत ही सात हज़ार से है। हम ट्रेन से आने के बारे में सोचने लगे थे। राजधानी का किराया इससे कम है।
हालांकि इसके बावजूद ये ट्रैवल इंडस्ट्री के लिए पिछले दो साल में हुए नुकसान की भरपाई का वक्त है।
मैम उतने लॉसेस रिकवर तो नहीं हुए बट हाँ रिकवरी की तरफ हैं। अभी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो रिकवर हो रही हैं। जो हमारा पैसेंजर लोड है वो पहले से बढ़ गया है। अगर हम एयर ट्रैफिक की बात करें तो वो कई जगह पे इम्प्रूव हो गया है। पिछले जो टेन्योर थे उससे काफ़ी बढ़ गया है। तो ट्रांसपोर्टेशन में हमें वो रिकवरी देखने को मिली है बट टूरिज़्म में थोड़ा सा ऑनलाइन की वजह से जो लोकल लेवल पे है उस पर उतना इम्प्रूवमेंट नहीं आया है।
प्रशांत पिट्टी, जो कि online travel platform Ease My Trip के फाउंडर हैं, उनका कहना है कि घरेलू उड़ानों में अब महामारी से पहले से ज्यादा यात्री सफर कर रहे हैं, लेकिन दुनिया भर से आने वाले पर्यटक अभी कम है। इसकी वजह ना तो बढ़ता किराया और ना ही घटती मांग।
Well, uh, I believe that the demand
मुझे लगता है कि ट्रैवल इंडस्ट्री की डिमांड वापस पहले जैसी हो गई है और डोमेस्टिक फ्लाइट की डिमांड पहले से ज़्यादा हुई है।
about 4 lakh passengers who were flying on daily basis.
वहीं होटलों के किराए भी तेजी से बढ़ने लगे हैं।
See, for the luxury.
सभी फोर फाइव स्टार होटल्स पहले जैसे हो गए हैं, लेकिन जो छोटे होटल थे उनमें से करीब तीस फीसदी वापस नहीं आ पाए।
दिल्ली से Priyanshi Sharma की रिपोर्ट, NDTV इंडिया के लिए।